दोस्तों, दो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रिले वाले Gas Geyser का सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है तथा यह रिले कैसे काम करती है और अगर इसमें से एक ख़राब हो जाए तो हम उसका कैसे पता करेंगे, इन सभी बातों को मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। वीडियो में लास्ट तक बन रहिएगा। इसमें एक सर्किट बॉक्स होता है तथा इसमें सिर्फ दो ही ब्लैक वायर होती हैं, जिसमें से एक लाइटर की होती है और एक उस सेंसर की होती है जो लाइटर को बंद करता है आग जलने के बाद। क्योंकि एक सप्लाई हमें रिले को देनी होती है, इसलिए एक लाइटर इसमें कम कर दिया जाता है। अब ये कैसे काम करती है उसके बारे में जानते हैं।
जैसे ही वो मैग्नेट यहाँ पर आएगा, हमारे लाइटर भी चालू हो जाएंगे और हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रिले भी चालू हो जाएगा। इसका जो पैटर्न है वो मैं आपको बताता हूँ। आपको ध्यान से सुनना और देखना है कि इस रिले के ऑपरेट होने का पैटर्न क्या है। पहले कौन सी रिले चलती है, बाद में कौन सी रिले चलती है। आपको ध्यान से सुनना है और मेरी बातों को भी ध्यान से सुनते रहना है। जैसे ही सेंसर एक्टिवेट होगा तो आपको एक रिले की आवाज़ सबसे पहले लाइटर के साथ में सुनाई देगी। आपको ध्यान से सुनना है, लाइटर के साथ ही एक रिले ऑपरेट होती है और एक रिले ऑपरेट होने के बाद तीन या चार सेकंड के बाद दूसरी रिले ऑपरेट होती है। दोस्तों, इन दोनों का काम एक ही है।
तो दोस्तों, आपको यह तो पता लग ही गया है कि इस रिले का जो काम है वो गैस की सप्लाई को हमारे Gas Geyser में चालू करना और बंद करना होता है। लेकिन कई बार क्या होता है कि अगर एक रिले वाला Gas Geyser है और वो रिले ख़राब हो जाती है तो गैस की सप्लाई बिना Gas Geyser ऑन किए हुए भी हमारे गीज़र में चली जाएगी और लीकेज हो जाने से आग लगने का खतरा बढ़ जाता है। लेकिन अगर दो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रिले वाला Gas Geyser है तो उसमें क्या होता है कि अगर एक ख़राब हो जाती है तो दूसरी वाली रिले गैस की सप्लाई को आगे जाने नहीं देती। इसलिए हमेशा रेगुलेटर को बंद करके रखना चाहिए जब आप Gas Geyser का इस्तेमाल नहीं करते हो। इसको आगे अवश्य शेयर करें। धन्यवाद।